देश के सबसे बड़े उद्योगपति मुकेश अंबानी और nita ambani के घर सेलिब्रेशन तो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है। पिछले साल बेटी isha ambani की शादी आनंद पीरामल से करने के बाद अंबानी परिवार बड़े बेटे आकाश अंबानी की शादी में व्यस्त है। आकाश अंबानी की शादी डायमंड व्यापारी रुशल मेहता की बेटी shloka mehta से हो रही है और अब उनके छोटे बेटे anant ambani की बारी है। वैसे आपको बता दें कि मुकेश जी और नीता जी को अपने छोटे बेटे के लिए लड़की ढूंढने की जरूरत नहीं है। लगता है उनके लिए लड़की पहले से ही ढूंढ ली गई है और वो है radhika merchant. 24 साल की radhika merchant ने अपने करियर की शुरुआत केदार कंसल्टेंट, देसाई एंड दीवानजी और फर्स्ट इंडिया जैसी कंपनी से की है। नौकरी करने के साथ साथ उन्होंने अपनी एक फर्म भी शुरू की है। राधिका को पढ़ना, ट्रैकिंग करना और स्विमिंग करना बेहद पसंद है। anant ambani और radhika merchant की अफेयर की चर्चा तब से शुरू हुई है जब से राधिका ने ईशा की सगाई पर श्लोका के साथ घूमर डांस किया था। राधिका और अनंत ने भी शाहरुख खान के गाने कोई मिल गया पर साथ में डांस किया था और उन्होंने ग्रुप परफॉर्मेंस में भी साथ-साथ में डांस किया है। आकाश और श्लोका की शादी के संगीत में भी राधिका ने एंकरिंग की है और दुल्हन के साथ-साथ डांस में शामिल भी हुई है। राधिका पूरी परिवार में अंबानी परिवार के साथ ही रही और परिवार के सदस्य की तरह हर रस्मों में शामिल हुई है। राधिका को परिवार के इतने करीब देखकर हर कोई यही कयास लगा रहा है कि इस परिवार की होने वाली छोटी बहू वही है। हालांकि अंबानी परिवार ने राधा, राधिका और अनंत को लेकर अभी तक किसी भी बात को कंफर्म नहीं किया है और वो हमेशा इस बात का खंडन ही करते आए हैं। isha ambani और आकाश अंबानी की शादी के बाद अब सबकी निगाहें anant ambani की शादी पर टिकी है। अब देखना यह होगा कि अनंत और राधिका के रिश्ते का खुलासा अंबानी परिवार कब और कैसे करता है। वैसे ये जोड़ी हमें तो बेहद खूबसूरत लगती है, आपको कैसी लगती है ये जवाब कमेंट में जरूर बताइएगा।